हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं जिसके चलते विगत दो वर्षों से अधिक समय से कुंबलगड में विदानसभा शेत्र में संगठंदारा सेवाएं की जा रही है रानावत ने कहा कि जीवन के महतुपूर्ण शेत्रों में व्यक्तियों को जिन व्यक्तियों को समस्याओं का सामना करना पड़ता है वह आधुनिक युग में मार्गदर्शन और परामर्श की आवशक्ता बढ़ती जा रही है पीडितेवम गरी परिवार में मार्गदर्शन परामर्श तथा विशेश तोड़ से सहयोग का अभाव रहता है जिसके कारण बेरुजगार की शुरू की संख्या कुंबलगर्शेत्र में बढ़ती ही जा रही है काफी संख्या में गरीब परिवार यहां निवासरत है जिनके सहयोग के लिए यूद केर फाउंडेशन सदेव तथपरता की साथ कारे करते हुए आगे बढ़ रहा है और उनके सहयोग के लिए मैं भी स्वेम समय समय परकंदे से कंधा मिला कर साथ खड़ा हूँ बेरुजगार युवाओं का प्रोसाहन एवं सहयोग करना कुंबलगड विदानसभा शेत्र के बेरुजगार युवाओं के लिए यूद केर फाउंडेशन के द्वारा सहयोग सदेव प्रदान किया जाएगा एवं भील समाज की गरीब बालिकाओं के लिए विवास औरूप आर्तिक सहयोग संगठन के द्वारा किया जा रहा है कुंबलगड विदानसभा शेत्र में गरीब परिवारो को सवरोजगार के रूप में पेरना देते हुए अपने लक्षे को ध्यान में रखकर कारे करने के लिए सदेव प्रतिक परिवार को आत्म निर्भर बनाने में सहयोग प्रदान किया जाएगा लंबी महामारी के चलते जहां गोमाता काल की भेट चड़ रही है वही इस महामारी को बचाने के लिए गोमाता को विशेश दवाई के किट भी युद्ध केर फाउंडेशन के द्वारा गाउं गाउं में वित्रित किये जा रहे हैं पानी की समस्या का निदार कुंबलकर विदान सबाशीतर में पानी की विकट समस्या को लेकर युद्ध केर फाउंडेशन के द्वारा एक सुचालिस टुब्वेल खुदवा कर जनता को रहत देने का संकल पिया गया उन्वे से पच्चिस टुब्वेल खुदवा कर जनता को रहत प्रिदान की गई बची हुई भी अतिशी गृप पूरी की जाए जाग रुक टीवी के लिए राजसमन से नरेंद्र सिंग खंगारोत की रिपोर्ट